Welcome back to the next video. तो इस वीडियो के अंदर हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे जो कि हमारे कंप्यूटिंग से रिलेटेड है और हमारी वेब डेवलपमेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और वो कॉन्सेप्ट है हमारा computer file path. अब इसके अंदर हमारे पास दो टाइप्स होती हैं, एक होती है Absolute पाथ और दूसरी होती है relative path. अब ये क्या हैं और ये कैसे वर्क करती हैं, हम इनको दोनों को इस वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं। अब आपका जो File Path होता है, आप इसको एक यूनिक लोकेशन समझ सकते हैं अपने किसी भी फाइल या फोल्डर की अपने कंप्यूटर के अंदर। जिस तरह आप अगर कहते हो कि आपने किसी कैफ़े में जाना है, अब आपको क्या पता कि वो कैफ़े कहाँ पर है, जब तक आप उसको लोकेट नहीं करोगे आपके पास उसकी लोकेशन नहीं होगी। अब फ़र्ज़ करो मैं कहता हूँ कि सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर एक सिटी है लाहौर, उसके अंदर एक सोसाइटी है जौहर टाउन, उसके अंदर एक कैफ़े है, ठीक है, वहाँ पर हमने जाना है। सेम इसी तरह जब हम किसी फ़ाइल या फोल्डर को एक्सेस करते हैं तो हमारे पास एक File Path होता है। अगर तो आप सिंपल नॉर्मल कंप्यूटर यूज़र हैं तो आपको मे बी इसकी ज़रूरत ना पड़ती हो या आप इसको इसकी तरफ तवज्जो ना देते हो, क्योंकि ये सब कुछ ग्राफिकली पीछे हो रहा होता है, ठीक है। जिस तरह अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं, जब मैं फोल्डर वन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये मुझे उससे आगे यहाँ पर ले आया। अब जब मैं इस पर दो दफ़ा क्लिक करूँगा तो ये मुझे इसने इसका पाथ दे दिया। अब पाथ किस चीज़ का है कि सबसे पहले हम गए डी ड्राइव में, फिर डी ड्राइव के अंदर हमारे पास एक फोल्डर था वेब डेवलपमेंट का, हम उधर गए। फिर उसके बाद हमारे पास एक नेक्स्ट फोल्डर था वेब डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, उधर गए। उसके बाद हमारे पास एक नेक्स्ट फोल्डर था 4.0 File Path, फिर उसके बाद फोल्डर वन। ये हमारे इस फोल्डर का, इस जगह का पाथ है। आपका जो File Path है ये आपको आ, मतलब किसी भी फोल्डर या फाइल पे डायरेक्ट एक्सेस दे सकता है। जिस तरह अगर मैं इसको यहाँ से कॉपी करूँ, मैं इसको ओके सेलेक्ट ऑल, इसको हम यहाँ से कर लेते हैं कॉपी। अब मैं यहाँ पर अगर जाऊँ और यहाँ पर अगर मैं यही File Path पेस्ट करूँ, अब मैं इसको एंटर करूँ तो ये देखें ये मुझे डायरेक्ट उस फोल्डर में ले आया। मतलब ये हमारे उस इस फोल्डर की एक लोकेशन है कि हमारा फोल्डर हमारे कंप्यूटर में, हमारे लैपटॉप में कहाँ पर है। अब अगर हम इसकी बात करें, यहाँ पर अगर मैं आपको समझाऊँ तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारा Absolute File Path और relative File Path, इनमें क्या डिफरेंस है। अब हमारा जो Absolute File Path है वो कुछ इस तरह का होता है जिसको अभी हमने डिस्कस किया यहाँ पर, जिस तरह हमारे पास ओके ये हमारा Absolute File Path है। जिस तरह मैं यहाँ पर मैं इसको एक्सेस करना चाहता हूँ index dot H T M L को, तो मेरा जो Absolute File Path होगा वो कुछ इस तरह का होगा, ओके। फिर इसके बाद हम सी फोल्डर के अंदर, सी ड्राइव के अंदर हमने अपने किस फोल्डर के अंदर जाना है, प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पर हम जाएंगे प्रोजेक्ट, और उसके बाद हमने अपनी किस फाइल को एक्सेस करना है, index dot H T M L. तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, index dot H T M L. Okay, तो ये हमारा Absolute path है, मतलब हम शुरू से ये हमारा एक हिसाब का रूट है, ठीक है। उसके आगे यहाँ पर ये उसकी शाखें हैं। जिस तरह अगर हम दरख्त की बात करते हैं तो ये हमारी एक रूट है, उस रूट से आगे सारी चीज़ें निकल रही हैं, एक शाख निकल रही है, फिर दूसरी निकल रही है, फिर उस शाख से आगे, अ, दो शाखें निकल रही हैं। तो ये इसको आप एज आ ट्री कंसीडर कर सकते हैं, जिसके अंदर ये हमारी रूट है। अब Absolute path में क्या होता है, हम अपने किसी भी फाइल या फोल्डर को अपनी रूट के थ्रू एक्सेस करते हैं। जिस तरह यहाँ पर मैंने सी ड्राइव के थ्रू मैंने उसको एक्सेस किया, क्योंकि सी ड्राइव यहाँ पर मेरी रूट है। अब यहाँ पर जो हमारे पास एक और बात है वो ये है कि हमारा जो कंप्यूटर है, आ, वो अगर मैं अपने, आ, Absolute path को अपने कंप्यूटर में कहीं पे भी एंटर करता हूँ, जिस तरह मैंने इस पाथ को एंटर किया था, इसको मैंने कॉपी करके अगर मैं इधर पेस्ट करूँ तो ये देखें, ये मुझे एग्जैक्टली उसी फोल्डर में ले जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा Absolute path है। अब अगर हम बात करें relative path की, तो हम अपनी वेब डेवलपमेंट में मोस्टली हम यूज़ करते हैं relative path. Relative path क्या होता है? Relative path होता है, relative path होता है जिस तरह मेरा ये फोल्डर है प्रोजेक्ट का, इसके अंदर मेरी फाइल है index dot H T M L, और मैं अपनी इस index dot H T M L में मैं काम कर रहा हूँ, इसको मैं इस पर वर्क कर रहा हूँ। अब इसके अंदर मैं एक पाथ देता हूँ और वो पाथ हमारा रिलेटिव किसके होगा, वो हमारा पाथ होगा index dot H T M L से रिलेटिव, मतलब हमें ये यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब फ़र्ज़ करो मैं cat dot P N G को मैं एक्सेस करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं सिंपल यहाँ पर लिखूँगा इमेजेस और उसके बाद कैट डॉट पी एन जी। अब यहाँ पर इससे क्या होगा, अब हमारा जो पाथ है वो हमारा path index dot H T M L के रिलेटिव है, मतलब वो अब इसको रूट मान के चल रहा है। इस टाइम हमारी जो रूट है वो ये है index dot H T M L. अब index dot H T M L वाले फोल्डर में अगर उससे नीचे अगर हम इसकी हायरार्की को देखें तो इससे नीचे है इमेजेस वाला फोल्डर। अब वो क्या करेगा, वो देखेगा इसके नीचे क्या क्या चीज़ें हैं, इमेजेस है, वो इमेजेस पे चला जाएगा, फिर इमेजेस के अंदर वो हमें ले जाएगा cat dot P N G पे। अब इसी तरह मैं फ़र्ज़ करो ऐसे डॉट डॉक्स को मैं एक्सेस करना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, अब देखो यहाँ पर जिस तरह मैंने हायरार्की की बात की कि अब ऐसे डॉट डॉक्स हमारा index dot H T M L वाले फोल्डर से एक तो ऊपर है, फिर हमारे इस फोल्डर से बाहर है। तो जब भी हमने अपर फोल्डर में जाना होता है, मतलब मैं यहाँ से अगर मैं इसको एक्सेस करना चाहता हूँ तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हमारे पास एक कॉन्सेप्ट होता है डबल डॉट कॉन्सेप्ट, ठीक है। मैं डबल डॉट लगाऊंगा और उसके बाद मैं आगे लिख दूंगा ऐसे डॉट डॉक्स। अब ये क्या करेगा, अब ये मेरा इस, अ, फाइल को एक्सेस करेगा।
जब भी हम डबल डॉट यूज़ करते हैं उसका मतलब है कि हम जिस फोल्डर के अंदर हमारा index dot H T M L है, इस फोल्डर से बाहर, मतलब इस फोल्डर से बाहर जो हमारा डॉक्यूमेंट पड़ा है हम उसको एक्सेस करना चाहते हैं। अब सेम इसी तरह अगर मैं डॉग डॉट पी एन जी को एक्सेस करना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं सिंपल यहाँ पर इसको हम ख़त्म करते हैं और यहाँ पर मैं लिखता हूँ डॉट स्लैश और इसके आगे मैं लिख दूंगा dog dot P N G, okay, dog dot P N G. अब यहाँ पर हमने क्या देखा, हमारा जो relative path है वो हमारे index dot H T M L से इसको रूट मान के वो चल रहा है। अगर मैं इसके नीचे वाली चीज़ों को एक्सेस करना चाहता हूँ तो मैं सिंपल स्लैश से आगे मैं यूज़ करूँगा, ठीक है, यहाँ से यूज़ करूँगा। अगर मैं इससे ऊपर वाले को यूज़ करना चाह रहा हूँ तो मैं सिंगल डॉट का यूज़ करूँगा। और अगर मैं इस, मतलब जो हमारा index dot H T M L है जिस फोल्डर के अंदर है, अगर मैं इस फोल्डर के बाहर कोई चीज़ एक्सेस करना चाह रहा हूँ तो वहाँ पर मैं यूज़ करूँगा डबल डॉट, ठीक है। तो ये हमारा File Path है और ये हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मतलब आप इसको ईजी नहीं ले सकते, इसको आपको अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा ताकि जब भी आप आगे आ, कोई डॉक्यूमेंट, कोई इमेज या कोई भी वीडियो अपनी वेबसाइट के अंदर यूज़ कर रहे हैं तो आपको किसी किस्म का कोई इशू ना आए। तो इसको हम जाके इसकी प्रैक्टिस भी कर लेते हैं, थोड़ी सी हम इन तीनों को देख भी लेते हैं। अब यहाँ पर अगर मैं आपको एक और बात बताऊँ तो हमारे पास index dot H T M L वाला जो फोल्डर है, जिस फोल्डर के अंदर हमारा index dot H T M L है प्रोजेक्ट के अंदर, उसके अंदर हमारे पास एक और फाइल है, एक और पिक्चर है डॉग डॉट पी एन जी। अब इसको तो मैं सिंपल इस तरह भी एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक है, लेकिन इससे क्या होता है, कई दफ़ा ये मेथड वर्क नहीं करता, लेकिन हमारा जो सिंगल डॉट डबल डॉट वाला मेथड है ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। तो इसको हम देख लेते हैं जाके अपने विजुअल स्टूडियो में। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल हम जाते हैं इधर। ओके, ये हमारा फोल्डर्स हैं, इनको मैं ओपन कर लेता हूँ। अब मेन फोल्डर है हमारा 4.0 File Paths, इसके अंदर हमारे पास एक फोल्डर है, अगर मैं आपको दिखाऊं, ओके, इसके अंदर हमारे पास एक फोल्डर है फोल्डर ज़ीरो, फोल्डर वन और डॉग डॉट पी एन जी, ठीक है। अब अगर मैं फोल्डर ज़ीरो के अंदर जाऊं तो यहाँ पर हमारे पास आ, ये फाइल्स हैं और साथ ही साथ हमारे पास एक और फोल्डर है फोल्डर थ्री, इसको मैं ओपन करूं, इसके अंदर हमारे पास कैट है। फिर इसी तरह फोल्डर वन के अंदर हमारे पास फोल्डर टू है और उसके अंदर एक और हमारे पास इमेज है। अब यहाँ पर हमारा जो गोल है, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ, हमारा गोल है कुछ इस तरह का और हमारे पास फाइल है ये, कि इसको मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। अब मैंने अगर मैं इसको प्रीव्यू करूँ तो इस टाइम हमारा ये कुछ इस टाइप का है। इसको मैंने इमेजेस ऐड करके इस तरह का करना है। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर नेम के साथ जो भी एनिमल नेम लिखा है उसके नीचे उसकी इमेज मैंने इस फोल्डर के अंदर से सोर्स करके मैंने यहाँ पर ऐड करनी है और इसको हमने ऐड करना है relative path के थ्रू। तो देख लेते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल हम जाते हैं इधर। अब सबसे पहले हमने यहाँ पर ऐड करना है रैबिट की इमेज, ठीक है। अब यहाँ पर इमेज किस तरह ऐड करते थे वो हमने लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस किया था कि हम कोई भी इमेज अपनी वेबसाइट पे किस तरह ऐड कर सकते हैं। तो इमेज ऐड करने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर देखूंगा कि मेरा जो रैबिट है उसकी इमेज किस फोल्डर के अंदर पड़ी है। ओके, तो वो इमेज हमारी पड़ी है फोल्डर ज़ीरो के अंदर, फोल्डर थ्री और उसके साथ हमारी फोल्डर थ्री के अंदर rabbit dot P N G है, index dot H T M L के बिल्कुल नीचे। हम ओके इमेज, अब यहाँ पर हम ऐड कर लेते हैं source, okay space source, okay. अब यहाँ पर मैंने इसका एड्रेस लिखना है, तो इसका एड्रेस मैं किस तरह लिखूंगा, चूंकि ये मेरा index dot H T M L के नीचे है तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ ये। अब ये देखें, जैसे ही मैंने ये किया तो ये मुझे ले गया यहाँ पर। तो ये देखें, अब यहाँ पर इस फोल्डर के अंदर एक्सेस करने का क्या तरीका था, इसके अंदर एक्सेस करने का तरीका था कि मैं सिंपल डॉट यूज़ करूँ और उसके बाद मैं एक स्लैश लगाऊं। अब ये देखें, जैसे ही मैंने स्लैश लगाया इसने मुझे इस फोल्डर के अंदर जो जो हमारी फाइल्स हैं इसने मुझे वो शो करवा दी। यहाँ से मैं rabbit dot P N G select कर लेता हूँ। ओके, फर्स्ट हमारी इमेज आ गई, इसी को मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। अब यहाँ पर सेकंड इमेज हमने किस चीज़ की ऐड करनी है। अब देखें, अगर यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बताऊँ, अब यहाँ पर अगर मान लो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का शो होता है तो इसका मतलब है कि आपने जो पाथ एंटर किया आपने वो पाथ सही नहीं एंटर किया, ठीक है। ओके, अब यहाँ पर एक और चीज़ है जो हम मिस कर रहे हैं, जो कि हमने लास्ट वीडियो के अंदर डिस्कस की थी, वो क्या थी, अल्टरनेटिव टेक्स्ट। तो इधर मैं आल्ट लिख लेता हूँ, इसको मैं कहता हूँ रैबिट। ओके, अब यहाँ पर हमने सेकंड जो इमेज ऐड करनी है वो हमने ऐड करनी है कैट की। अब कैट की इमेज हमारे पास कहाँ पर है, वो है हमारे पास फोल्डर थ्री में। ओके, अब, अब हमारा जो index dot H T M L है, ये अब हमारा जो फोल्डर थ्री है वो सेम इसी फोल्डर के अंदर है, index dot H T M L वाले फोल्डर के अंदर। मतलब अगर मैं इसको क्लोज करूं तो ये देखें, लेकिन अगर मैं फोल्डर थ्री को क्लोज करूं या ओपन करूं तो हमारा index dot H T M L गायब नहीं हो रहा। तो यहाँ पर मैं सिंपल जाऊंगा सिंगल डॉट, क्योंकि हमारा जो फोल्डर थ्री है ये हमारी index dot H T M L जिस फोल्डर में है ये उसी फोल्डर के अंदर है, तो मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा सिंगल डॉट स्लैश और यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा फोल्डर थ्री और इसके आगे cat dot P N G. Okay, third हमारे पास है डॉग। अब डॉग हमारे पास कहाँ पे है तो देख लेते हैं। डॉग है हमारे पास फोल्डर, आ, मतलब हमारा जो मेन फोल्डर है 4.0 File Path इसके अंदर है, और हमारा जो index dot H T M L है वो है हमारे पास फोल्डर ज़ीरो के अंदर। तो इसको हम किस तरह करेंगे, ओके इधर मैं ऐड कर लेता हूँ ऑल्ट कैट। ओके, इसको हम कर लेते हैं कॉपी। कॉपी करके मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ से अब मैं इसको चेंज कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैंने अपने इस फोल्डर से, जो मेरा फोल्डर ज़ीरो है, इससे मैंने बाहर जाना है, मतलब मैं अपने इस मेन फोल्डर के अंदर चीज़ को एक्सेस करना चाह रहा हूँ, फाइल को एक्सेस करना चाह रहा हूँ। तो उसके लिए हमने क्या पढ़ा था, उसके लिए हमने पढ़ा था double dot. Okay, double dot. अब यहाँ पर ये देखें, जैसे ही मैंने डबल डॉट का यूज़ किया, ये मुझे, क्योंकि हमारी जो फाइल ये एक्सेस कर रहा है ये इसको रूट मान के कर रहा है, ये हमारी रिलेटिव, relative path है, तो हमने इसके थ्रू, इसके हिसाब से हमने एड्रेस लिखना है, इसके हिसाब से हमने पाथ लिखना है यहाँ पर। तो सबसे पहले हम जाएंगे इस फोल्डर से बाहर, फोल्डर ज़ीरो से बाहर। तो उसके लिए हमने यूज़ किया डबल डॉट, ठीक है। डबल डॉट के बाद आगे हमने क्या यूज़ किया, ओके, डबल डॉट के बाद आगे हमने क्या यूज़ किया, डॉग डॉट पी एन जी। तो ये देखें सिंपल यहाँ पर हमारी डॉग की इमेज ऐड हो गई। ओके, इसको हम यहाँ से कर देते हैं डॉग। उसके बाद हमने यहाँ पर ऐड करना है फिश। ओके, तो इसको हम कर लेते हैं चेंज फिश, और यहाँ से इसको हम करते हैं ख़त्म। अब हमारी फ़िश किस फोल्डर में है? ओके, अगर हम देखें फोल्डर थ्री के अंदर भी नहीं है, फोल्डर वन के अंदर हमारी फ़िश है, ठीक है। अब फोल्डर वन के अंदर हम किस तरह जाएंगे, अगर हम फोल्डर ज़ीरो को बंद करें और फोल्डर वन को बंद करें तो हमें इसके लिए भी क्या यूज़ करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें यूज़ करना पड़ेगा डबल डॉट फिर स्लैश। अब यहाँ से हम जाएंगे फोल्डर वन के अंदर। अब फोल्डर वन के अंदर हम अब फोल्डर वन के अंदर हम लोग सिलेक्ट करेंगे fish dot P N G, ठीक है, क्योंकि ये हमारा इस फोल्डर से बाहर था, फोल्डर ज़ीरो से बाहर। अब हम फोल्डर ज़ीरो से बाहर सिर्फ इसलिए देख रहे हैं, मैं आपको बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि relative path में हम लोग आ, अपने पाथ को index dot H T M L के हिसाब से हम उसको आ, पाथ देते हैं कि हम मेन जो रूट है वो हम इस टाइम इसको कंसीडर कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर हमने फिश की इमेज भी ऐड कर ली। अब जो लास्ट है हमारे पास वो है बर्ड। ओके, हम यहाँ पर इसका अल्टरनेटिव टेक्स्ट चेंज कर देते हैं। ओके, अब बर्ड को हम किस तरह एक्सेस करेंगे तो इसको भी हम देख लेते हैं। ओके, बर्ड है हमारी फोल्डर वन के अंदर फोल्डर टू में, तो बर्ड के लिए हम जाएंगे, सबसे पहले हम यूज़ करेंगे डबल डॉट। डबल डॉट हमने क्यों यूज़ किया, ताकि हम फोल्डर ज़ीरो से बाहर आ जाएं। ये डबल डॉट हमने यूज़ किया, फिर हम गए फोल्डर वन में। अब फोल्डर वन के अंदर हम जाएंगे फोल्डर टू में, फिर उसके बाद simple bird dot P N G, और ये हमारी जो बर्ड है वो यहाँ पर ऐड हो चुकी है। तो ये देख सकते हैं आप, अगर मैं इसको आपको दिखाऊं कंट्रोल एक्स, और इसको अगर हम यहाँ पर जाके देखें, ओके, तो ये देख सकते हैं अब हमारी जो वेबसाइट है वो सिंपल इस टाइप की है। हमने उसके अंदर relative path के थ्रू हमने इमेजेस को ऐड कर लिया। तो ये हमारी सिंपल सी आ, एक डिस्कशन थी जिसके अंदर हमने डिस्कस किया absolute path और relative path. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।